दोस्तों अपना पेसलिप देखने या डाउनलोड करने के लिए ये इस्टेप फालो करें सबसे पहले गूगल को ओपन कर लेना है और सर्ज बार पे आपको टाइप करके सर्च करना है e-course online.cg.nic.in इसके पस्चा सिंपल आपको सर्च कर दिना है जैसे ही आप सर्च करेंगे तो इस तरह से apply corner पोर्टर open हो जाएगा अब दोस्तों आपको swipe करके नीचे आना है यहाँ पे आपको सो होगा apply login, enter user id, enter password तो यहाँ पे अपना user id और password फिल करके और साथ में यहाँ पे जो capture code सो हो रहा है इसे enter करके login पर click कर देना है जिससे आप यहाँ पर आसानी से login हो जाएंगे तो चले दोस्तों यहाँ पर में login हो जाता हूं इसके परश्चात हम आगे का process देखेंगे login होते ही screen कुछ इस तरह से सो होगा अब यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों pay slip का option है simple आपको more info पर click कर देना है more info पर आप जैसे click करेंगे तो इस तरह से एक नए screen open हो जाएगा अब दोस्तों आपको यहाँ पर देखें यहाँ पर लिखा हुआ है salary slip pay month year तो यहाँ आपको select पर click करना है इसके परश्चात आप जिस भी month का pay slip निकानना चाहते हैं उसे select करिएगा जैसे कि मैं चलिए अगस्त का निकानना चाहता हूँ इसलिए मैं 8 2003 पर इस तरह से click कर देता हूँ click करते फिर से by dashboard इस तरह से आएगा तो आपको अब gate report पर click कर देना है gate report पर आप जैसे click करेंगे तब यह download होने के लिए active हो जाएगा अब दोस्तों आपको click here to download इस पर click कर देना है click here to download पर आप जैसे click करेंगे तो इस तरह से आपका paste लिप open हो जाएगा देख सकते हैं दोस्तों अब यहाँ पर print करने के लिए कोई भी option आपको नहीं मिलता है तो यह तो आप screenshot ले सकते हैं या फिर आप यह step follow करें देखें टाप राइट कारणर में एक arrow का निजान है आपके mobile हो सकता है three dot मिलेगा तो simple आपको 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 पर click कर देना है click करते ही आपको इस तरह से options देखने को मिलेंगे अब यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है share पर click कर देना है share पर आप जैसे click करेंगे तो आपको यहाँ पर print का option हूँ जाएगा तो चलिए मैं print पर click कर देता हूँ अब यहाँ पर आपको download करने के लिए या save करने के लिए option सून ही हो रहा है तो आपको क्या करना है select a printer यहाँ क्लिक करना है क्लिक करते देखिए save as PDF आप सनाएगा यहाँ पर क्लिक कर देना है फिर देखिए अब right side में PDF डाउनलोड करने के लिए इस तरह से logo आगया है इस पर क्लिक करना है लोगों पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए employee benefits salary slip इस तरह से यहाँ पर नेम आगे आप चाहे तो rename कर सकते हैं otherwise आप डारेक्टर से भी कर सकते हैं तो इस तरह से हम अपने pay slip को download कर सकते हैं उम्मिद करता हम दोस्तो यह वीडियो आपको पसंद आया होगा जदी वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like करें, share करें, comment करें और चैनल में पहली बार आये हैं तो चैनल को subscribe करें धन्यवाद